Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट्स सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी CTET की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी किरण पब्लिकेशन की इस महत्वपूर्ण पुस्तक को ले सकते हैं, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान और शिक्षा शास्त्र की ये पुस्तक है और शिक्षा मनोविज्ञान और शिक्षा शास्त्र जितनी भी शिक्षक भर्तियाँ होती हैं, चाहे वो CTET हो, UPTET हो, SUPERTET हो, DSSSB हो, जित चाहे REET हो, सभी में ये पूछा जाता है। उसकी ये बेस्ट बुक है और इसकी जो लेखिका है वो हिमांशी सिंह है। English Medium में भी उपलब्ध है, हिंदी माध्यम में भी उपलब्ध है। और अगर ये पुस्तक आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसके लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहाँ पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। किरण पब्लिकेशन की और भी बहुत सारी पुस्तकें आती हैं, जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं CTET, ये प्राथमिक वाला, जूनियर वाला, CTET गणित और विज्ञान वाला, तो बहुत सारी जो पुस्तकें CTET की प्रैक्टिस सेट, संपूर्ण गाइड, बहुत सारी चीज़ें आती हैं और इन सब की लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। किरण पब्लिकेशन की इन पुस्तकों में ये बात ध्यान में रखी गई है कि जो सीबीएसई ने हाल ही में बदलाव किया है कि एनालिटिकल जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा आएंगे, उसी के हिसाब से इन पुस्तकों का निर्माण किया गया है। चलिए शुरू करते हैं बात की सूचनाओं को और सबसे पहले बात होगी एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती परिणाम लटका। अभी तक शासन ने इस पर कोई निर्णय नहीं लिया है, क्योंकि जो पुराना रिजल्ट जब तक कैंसिल नहीं होगा तब तक नया परिणाम जारी नहीं किया जाएगा। पीएनपी ने प्रस्ताव बना करके भेज दिया है और शासन ने इस पर कोई निर्णय नहीं लिया है। इकतीस तारीख को फिर से सुनवाई होनी है और पिछली सुनवाई में पीएनपी ने ये बात कही थी कि हमारी तरफ से रिजल्ट बनकर के तैयार है और शासन जब पहला वाला जो परिणाम है वो रद्द करेगा उसके बाद में ही हम रिवाइज रिजल्ट जारी करेंगे। और आज है तीस तारीख, कल है इकतीस तारीख। उसी के क्रम में यहाँ पर लिखा कि मंथन में अटका है एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती का संशोधित परिणाम, कुछ अभ्यर्थियों को कम अंक मिलने पर शासन ने कराया पुनर्मूल्यांकन। अभ्यर्थियों को उम्मीद थी कि अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती का संशोधित परिणाम हाईकोर्ट में सुनवाई की तिथि इकतीस अगस्त के पहले घोषित किया जा सकता है। यह भर्ती परीक्षा अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में करा करके उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी ने पंद्रह नवंबर को परिणाम घोषित किया था। कुछ विद्यार्थियों के नंबर कम आए थे, कुछ विद्यार्थियों के नंबर बढ़े आए थे। सोशल मीडिया में इस भर्ती में भी जमकर के भ्रष्टाचार की शिकायतें आई थी, कुछ विद्यार्थियों के बहुत ज़्यादा नंबर भी आए थे, लेकिन कुछ विद्यार्थी ऐसे थे जिनको ये, जिनका ये कहना था कि हमारे नंबर कम हैं और कापियाँ फिर से जांची जाएं।
और फिर एक कमेटी का निर्माण किया गया। मामला चूंकि कोर्ट में चला गया था और कमेटी ने पाया कि विद्यार्थियों की जो आपत्ति है वो सही है और इस क्रम में रिजल्ट रिवाइज्ड के आदेश दिए गए थे, लेकिन अभी तक रिजल्ट रिवाइज्ड नहीं हुआ है। यहाँ पर लिखा है कि मामले पर पीएनपी के जो सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी, उनका कहना है कि शासन की अनुमति पर परिणाम घोषित किया जाएगा। अगली जो सूचना है यहाँ पर कि 2 दिसंबर तक दे सकते हैं सीजीएल 2021 की आंसर की। आप लोगों ने वीडियो को लाइक ना किया तो लाइक अवश्य कर दें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। Combined graduate level CGL 2021 tier second परीक्षा की उत्तर कुंजी ssc ने 24 अगस्त को जारी तो कर दी थी, लेकिन वेबसाइट पर लिंक नहीं खुला। ऐसे में अब इसका लिंक वेबसाइट पर 2 सितंबर तक देखा जा सकेगा। सीजीएल 2021 की परीक्षा 8 और 10 अगस्त को यूपी और बिहार के 14 जिलों में 106 केंद्रों पर दो पालियों में कराई गई। मृतक आश्रितों की नियुक्ति के लिए रिक्त पदों का ब्यौरा मांगा गया है। मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्र की अध्यक्षता में मृतक आश्रित सेवा योजना के संबंध में उच्चाधिकार प्राप्त समिति की बैठक सोमवार को हुई। मुख्य सचिव ने कहा कि सेवा काल के दौरान दिवंगत हुए राजकर्मियों के आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति देने के लिए जिन विभागों ने रिक्त पदों के बारे में जानकारी उपलब्ध नहीं कराई है, वे जल्द ही कार्मिक विभाग को जानकारी उपलब्ध करा दें। राष्ट्रीय आय और योग्यता आधारित परीक्षा के भी ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं। लिखा है यहाँ पर कि जिला स्तर पर 6 नवंबर को निर्धारित केंद्र पर यह परीक्षा होगी। राष्ट्रीय आय व योग्यता आधारित परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। 24 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। कक्षा 9 और 11 के रजिस्ट्रेशन की डेट बढ़ा दी गई है। लिखा है 10 सितंबर तक बोर्ड ने मौका दिया है। 25 अगस्त रही अंतिम तिथि। कई बच्चों का पंजीकरण नहीं हो सका था। अगली सूचना है टीजीटी और पीजीटी की। अभी तक परीक्षा की तारीखों का ऐलान नहीं किया गया है। प्रयागराज में बाढ़ आई है। विद्यार्थियों को समझ में नहीं आ रहा कि आखिरकार घर जाएं वापस या प्रयागराज में ही कहीं और रह करके परीक्षा की तैयारी करें। आखिरकार परीक्षा कब होगी? इसी क्रम में आज विद्यार्थी माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर पहुंच रहे हैं और विद्यार्थी मांग करेंगे कि जल्द से जल्द tgt pgt के बारे में स्थिति स्पष्ट की जाए कि tgt pgt की जो परीक्षा है वो कब तक होगी। लिखा है यहाँ पर कि सभी साथियों को सूचित किया जाता है कि दिनांक 30 अगस्त को माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर दिन मंगलवार 12 बजे आदरणीय अध्यक्ष महोदय एवं आदरणीय सचिव महोदय से मुलाकात की जाएगी। उसमें वार्ता करेंगे कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में 10 सदस्यों की नियुक्ति कब होगी। उसके बाद परीक्षा की तारीखों का तुरंत ऐलान कराया जाए ताकि प्रदेश के समस्त प्रतियोगी भाई बहन की असमंजस की स्थिति दूर हो सके। 2021 की प्रतीक्षा सूची कब तक जारी होगी? और प्रयागराज में बाढ़ आने से tgt pgt के छात्रों को प्रयागराज से घर के लिए पलायन करना पड़ा है। इससे इन सब समस्याओं को देखते हुए परीक्षाओं की तारीखों का जल्द से जल्द ऐलान किया जाए। तो शीतला प्रसाद ओझा हैं जो छात्र जो आज जाएंगे चयन बोर्ड। और अगली जो सूचना है वो है lt grade, जिसके बारे में मैंने कल जानकारी दी थी। चयनितों की नियुक्ति और नई भर्ती का विज्ञापन जारी करने की मांग की गई है। प्रतियोगी छात्र मोर्चा का एक प्रतिनिधिमंडल सोमवार को अपर शिक्षा निदेशक राजकीय से मिला था। छात्रों ने lt grade 2018 और प्रवक्ता जीआईसी 2020 की द्वितीय सूची में चयनित अभ्यर्थियों के पदस्थापन और जीआईसी lt grade प्रवक्ता 2022 का विज्ञापन जारी करने की मांग रखी। पांच सदस्यों का प्रतिनिधिमंडल में शामिल विकी खान, अनिल उपाध्याय, कृपया ये सब छात्रों के नाम लिखे हुए हैं। और लिखा है कि राजेश कुमार का दावा है कि अपर शिक्षा निदेशक राजकीय ने आश्वासन दिया है कि एल टी जी आई सी दो हज़ार अठारह की द्वितीय सूची और जी आई सी प्रवक्ता 2020 के चयनित अभ्यर्थियों का पोर्टल नियुक्ति पदस्थापन के अगले 10 दिनों के अंदर कर दिया जाएगा। वहीं पर एक अन्य समाचार पत्र के माध्यम से जानकारी दी गई है कि जो समकक्ष अर्हता का विवाद है उसका समाधान निदेशालय द्वारा जल्द नहीं किया जाता है तो प्रतियोगी छात्र आंदोलन का रास्ता अपनाएंगे, ऐसा छात्रों का दावा। अगली सूचना है अल्पसंख्यक विद्यालयों में नियुक्तियां जल्द होंगी, लगभग 1200 पदों पर यह भर्तियां होनी है। लिखा यूपी के अल्पसंख्यक माध्यमिक विद्यालयों में पाँच साल से रिक्त चल रहे 1200 पद भरने की प्रक्रिया जल्द शुरू हो सकती है। कानपुर में 200 से ज़्यादा पद रिक्त हैं। शासन स्तर पर नियुक्ति की प्रक्रिया का ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है। अल्पसंख्यक विद्यालयों में प्रबंधकों को नियुक्ति का अधिकार था। वर्ष 2017 के बाद से यह अधिकार छीन लिया गया है। कई प्रबंधक इस मुद्दे पर हाईकोर्ट चले गए थे, लेकिन कोई राहत नहीं मिली। इसके बाद प्रबंधकों की ने सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका दायर की। इस पर भी सुनवाई शेष है, लेकिन कोर्ट ने रोक के खिलाफ कोई भी स्टे नहीं दिया है। तो यहाँ पर बहुत जल्दी भर्तियाँ देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर लिखा है कि विद्यालयों की संख्या कितनी है, ये देखिए लिखा है चार मुस्लिम कॉलेज हैं, सात सिख कॉलेज हैं, कुछ क्रिश्चियन कॉलेज हैं और ये तो इन विद्यालयों में भर्ती आपको देखने को मिलेगी। और ये जो विद्यालय दिए हुए हैं ये केवल और केवल कानपुर के विद्यालय हैं। इसी तरीके से और भी प्रदेश के जितने विद्यालय हैं अल्पसंख्यक सभी पर भर्तियां होंगी। एक और भर्ती की जांच के आदेश दे दिए गए हैं। यूपी सीडा में भर्ती घोटाले की जांच विजिलेंस के हवाले कर दी गई है। भ्रष्टाचार के मामले में सबसे चर्चित विभागों में से एक यूपी सीडा की भर्ती घोटाले की फाइल फिर से खुल गई है। चौदह साल पहले दो हज़ार आठ और नौ में की गई भर्तियों की जाँच अब सतर्कता विजिलेंस विभाग कानपुर को सौंप दी गई है। एसपी विजिलेंस ने यूपी सीडा को पत्र लिखकर के पत्रावलियों की मांग की है। ग्वालटोली स्थित उत्तर प्रदेश सतर्कता अधिष्ठान के पुलिस के अधीक्षक यूपी सीडा के निदेशक को इस संबंध में पत्र लिखा है कि उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश शासन सतर्कता अनुभाग ने 2008 और 9 में सामान्य एवं बैकलॉग भर्तियों में बरती गई अनियमितताओं से संबंधित खुली जांच के निर्देश दिए हैं। एसपी विजिलेंस ने निदेशक से कहा कि कई बार कहने के बावजूद यूपी सीडा ने किसी नोडल अधिकारी का नाम और मोबाइल नंबर तक नहीं बताया है, जबकि शासन ने जल्द से जल्द जांच पूरी करने के निर्देश दिए हैं। तो एक तरफ तो ये चौदह साल पुरानी जांच के आदेश दिए गए हैं और उत्तर प्रदेश में वर्तमान समय में विद्यार्थी उल्टा खड़े हो गए कि दरोगा भर्ती का जांच के आदेश दे दिए जाएं और बहुत सारे साक्ष्य दिए, तो ये सरकार कोर्ट तक चली गई। उसी तरीके से लेखपाल भर्ती के लिए भी बहुत सारी धांधली की शिकायतें आई और विद्यार्थियों ने कहा कि इस भर्ती की भी जांच कराई जाए, तो इसमें भी कोई जांच नहीं हुई। इसी तरीके से TGT, PGT, RO, ARO, high court और बहुत सारी भर्तियों के बारे में भी धांधली हुई, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार ने आज तक किसी भी भर्ती की कोई भी जांच नहीं करवाई।
हालांकि ये जांच ठीक है और ये जो लिखा बाबू सिंह अध्यक्ष थे जिस पर से घोटाला हुआ और ये जो मंत्री थे, विधायक थे, इन सब लोगों ने नौकरी प्राप्त कर ली थी, अपने ही रिश्तेदारों को दिया था। लिखा प्रभावशाली मंत्रियों के रिश्तेदार दोस्त नौकरी पा गए। तो इससे होगा ये कि जो भी इस तरीके से भ्रष्टाचार करके नौकरी प्राप्त कर लेगा तो आज नहीं तो कल उसका हिसाब अवश्य होगा, ये एक संदेश जाता है। लेकिन ये होगा तब जब ये जांच समय के अंदर पूरी हो जाएगी। जांच के आदेश तो दे दिए गए हैं वसूली के लिए और बाद में पता नहीं क्या हो। इसी तरीके से आप लोगों ने देखा होगा कई बार कहा गया था कोऑपरेटिव भर्ती घोटाला, कई पद रिक्त होंगे, समाप्त होंगे, कुछ नहीं हुआ और जांच ऐसी चलती रही है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, उत्तर प्रदेश संघ लोक सेवा आयोग UPSC union public service commission से 19 पदों पर एक भर्ती का विज्ञापन निकला है। Assistant central intelligence officer grade first, यहाँ पर आयु सीमा अलग अलग यहाँ पर लिखी हुई है और इस विभाग में अलग अलग पद भी हैं। उम्मीदवारों के पास यहाँ पर लिखा कि ग्रेजुएशन होना चाहिए और पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, कार्य करने का अनुभव होना चाहिए। चूँकि इसमें भी अलग अलग टाइप के पद हैं। चयन का तरीका भी यहाँ पर दिया हुआ जिसे आप लोग देख सकते हैं। आवेदन की लास्ट डेट 15 सितंबर 2022 तक ऑनलाइन आवेदन करना। वेबसाइट ये है U P S C dot G O V dot in, इस वेबसाइट पर जाकर के आवेदन कर। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में उत्तर प्रदेश चिकित्सा शिक्षा विभाग के तहत राजकीय मेडिकल कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर रेडियो डायग्नोसिस के छः पदों पर भर्ती के लिए हुए साक्षात्कार में सारे के सारे जो पद हैं वो रिक्त रह गए हैं। देखिए कोई भी विद्यार्थी साक्षात्कार में शामिल ही नहीं हुआ और सभी पद खाली रह गए। रिक्त पदों को भरने के लिए पुनर्विज्ञापन की संस्तुति की गई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से मेडिकल कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर रेडियो डायग्नोसिस के छह पदों पर भर्ती के लिए 25 अगस्त को साक्षात्कार आयोजित किया गया। असिस्टेंट प्रोफेसर रेडियो डायग्नोसिस के पाँच अनारक्षित पदों और अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित एक पद पर भर्ती होनी थी। आयोग के संयुक्त सचिव विनोद कुमार सिंह के अनुसार इंटरव्यू में कोई भी छात्र नहीं पहुंचा। डीएलएड में दाखिले के लिए एक और मौका मिला है, दूसरी काउंसलिंग शुरू हो चुकी है और इसका पूरा समय सारणी और विस्तृत नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।